नमस्कार। आज क्रैश कोर्स क्लास का डे वन, आज पहला दिन है क्रैश कोर्स का। तो हम लोग क्या पढ़ेंगे? विद्युत आवेश और क्षेत्र। तो विद्युत आवेश और क्षेत्र कहने का मतलब होता है कि अब जब हम लोग विद्युत आवेश पढ़ते हैं तो हम लोग को दिमाग में क्या आता है कि विद्युत क्या है, विद्युत क्या है ये जानते हैं। जब किन्हीं दो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से घर्षण द्वारा, ठीक है, जब रगड़ेंगे तो घर्षण होगा ही, ठीक है, घर्षण होगा मतलब घिसेगा वो, तो वस्तु में क्या होता है, वस्तुओं में क्या होता है, आकर्षण करने का गुण आ जाता है, ठीक। जैसे कि मान लीजिए कोई भी कांच का छड़ ले लिए, ठीक है, कांच का छड़ हो गया, ये कांच का छड़ है, और इधर रेशम का कपड़ा ले लिए, रेशम का कपड़ा ले लिए। तो जब ये दोनों को आपस में रगड़ते हैं तो क्या होता है कि दोनों में आकर्षण करने का गुण, मतलब वस्तुओं में क्या होता है, आकर्षण करने का गुण आ जाता है। जैसे कि कोई भी पदार्थ क्या होता है, परमाणु से मिलकर बना होता है। तो परमाणु में, और परमाणु किससे मिलकर बना होता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। इन चीज़ों से मिलकर मिलकर क्या बनता है, परमाणु बनता है, और परमाणु से मिलकर पदार्थ का निर्माण होता है, ठीक है, परमाणु से मिलकर पदार्थ का निर्माण होता है। तो हम लोग जैसे जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन हमेशा निगेटिव charge होता है, इसमें हमेशा माइनस charge होता है, और प्रोटॉन में पॉजिटिव charge होता है, और न्यूट्रॉन क्या होता है, उदासीन होता है। तो जब इस पदार्थ को, कांच को रेशम से रगड़े हैं, जब कांच जब रगड़ा हुआ नहीं है तो क्या है, उसमें प्लस charge भी है और माइनस charge दोनों है, और रेशम में भी प्लस charge भी है और निगेटिव charge भी है, है कि नहीं। तो जब हम लोग कांच को रगड़ रहे हैं रेशम से तो क्या होता है, इसका इलेक्ट्रॉन जो है, इसका निगेटिव charge जो है रेशम में चला जाता है। तो जब इसका निगेटिव charge रेशम में चला जाता है और इसका पॉजिटिव charge इसमें चला जाएगा, ठीक है, मतलब यहाँ पे सिर्फ कांच में सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव हो जाएगा और यहाँ सब निगेटिव निगेटिव हो जाएगा, निगेटिव निगेटिव charge हो जाएगा। तो जिसमें ज़्यादा पॉजिटिव charge रहे ना, वही अपनी ओर किसी वस्तु को आकर्षित करता है। देखिए कांच हो गया, तो इसमें जब रेशम से रगड़ के क्या हुआ, पॉजिटिव charge हो गया, तो क्या देखा गया कि जब हम लोग छोटे छोटे कागज़ के टुकड़े को इसके पास ला रहे हैं तो क्या हो रहा है, अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, आकर्षित कर रहा है। तो यही आकर्षण करने का जो गुण था, आकर्षण करने का गुण जो था, उसी को क्या नाम दे देगा, विद्युत दे देगा नाम। और ये काम कौन किए, पहले सबसे पहले कौन जाने कि विद्युत क्या होता है, मतलब तो थेल्स नाम के एक बार तो छः सौ ईसा पूर्व में।
छः सौ ईसा पूर्व में एक अंबर नाम के पदार्थ को ऊन से रगड़े, ठीक है, ऊन से रगड़े तो क्या देखे कि अंबर में जो अंबर पदार्थ है वो क्या है कि छोटे छोटे धूल कण को एकदम बहुत ही छोटा छोटा धूल कण या छोटा छोटा कागज़ का टुकड़ा को क्या हो रहा है, अपनी ओर आकर्षित कर ले रहा है अंबर, ठीक है। और ऊन मतलब अंबर में अभी क्या बताएँ कि जिसमें पॉजिटिव charge ज़्यादा होता है वही अपनी ओर आकर्षित करता है। तो अंबर में क्या आ जाता था, पॉजिटिव charge आ जाता था और उनमें नेगेटिव charge आता था। इस बाद में पता चला कि कब पॉजिटिव charge आया कब नेगेटिव charge आया, तो बाद में पता चला। अभी सिर्फ इतना समझिए कि विद्युत क्या होता है। तो विद्युत दो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से क्या हुआ, घर्षण द्वारा वस्तुओं के आकर्षित करने का गुण आ गया, उसे क्या कहते हैं, विद्युत कहते हैं। अब बात आता है घर्षण विद्युत। सीधा सा बात है, घर्षण यानी घिसना और विद्युत। विद्युत के बारे में पढ़ लिए हैं कि कोई भी वस्तु का आकर्षण करने का गुण ही क्या होता है, इलेक्ट्रिक। किसी वस्तु में अगर आकर्षण करने का गुण, गुण आ गया तो समझेंगे क्या है, उसमें विद्युत है, ठीक है। मतलब क्योंकि किसी दूसरे वस्तु को आप, आपस में मतलब आकर्षित कर रहा है वो, तो घर्षण से उत्पन्न विद्युत को, घर्षण से उत्पन्न विद्युत को घर्षण विद्युत कहते हैं। सीधा सा एक लाइन में जवाब दे देंगे कि घर्षण से जो उत्पन्न विद्युत होगा वही विद्युत हो जाएगा। आ, क्या बोल रहा है कि जरूरी नहीं है कि घर्षण से मतलब थी उसमें आकर्षण करने का गुण है, वो बाद में पढ़ेंगे, आगे बता देंगे आपको, ठीक है। तो चलिए उसको बाद में पढ़ेंगे भी, अभी आते हैं आगे। आवेश क्या है, आवेश क्या है, ठीक है। तो आवेश पदार्थ का एक गुण है, जब पदार्थों को आपस में रगड़ दिया जाए तो उनमें परस्पर इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान होता है, यानी निगेटिव charge ही इसमें से जाएगा। कांच में से क्या हुआ, निगेटिव charge चला गया रेशम में, तो ज़्यादा मात्रा में रेशम में निगेटिव charge हो गया और कांच में सिर्फ पॉजिटिव charge रह गया, रह गया ना, सिर्फ कांच में पॉजिटिव charge रह गया। तो वही बात है। तो आवेश में अगर आवेश का परिभाषा पूछे डायरेक्ट तो क्या बताइएगा आप कि आवेश पदार्थ का वह गुण है जब पदार्थों को आपस में रगड़ दिया जाए तो उनमें परस्पर इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान के फलस्वरूप आकर्षण का गुण आ जाता है। अब बात आता है कि आवेश के प्रकार, तो यही ना आवेश का प्रकार हो गया। कोई भी पदार्थ क्या है, परमाणु से मिलकर बना हुआ, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन, ठीक है, न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है, तो न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है। तो अब ये बात कौन बताया कि धन आवेश और ऋण आवेश कौन बताया, तो धन आवेश और ऋण आवेश बेंजामिन फ्रैंकलिन नाम के एक वैज्ञानिक थे, ठीक है, बेंजामिन फ्रैंकलिन नाम के एक वैज्ञानिक थे, ठीक है, फ्रैंकलिन नाम के एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने बताया कि वस्तु में जो आवेश आएगा वो क्या होगा, या तो धन आवेश रहेगा नहीं तो ऋण आवेश का रहेगा वो।
कांच के छड़ से जो इलेक्ट्रॉन जाएगा तो कांच में सिर्फ धन आवेश आ जाएगा और रेशम में क्या रहेगा, सिर्फ निगेटिव charge आ जाएगा। तो ये बात बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बताया। ये थेल्स तो अंबर अंबर से उनको, अंबर को उनसे घस के देखे तो देखे कि आकर्षण करने का गुण आ जा रहा है, तो उन्होंने बोल दिया कि विद्युत है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी है, तो इसमें अंबर में इलेक्ट्रिसिटी का गुण है उनके कहने के अनुसार। फिर बाद में सोलह सौ ईस्वी में, ठीक है, सोलह सौ ईस्वी में गिलबर्ट नाम के वैज्ञानिक ने कहा कि नहीं, सिर्फ अंबर में ही यह गुण नहीं पाया जाता है, बल्कि और ऐसा चीज़ है जिसमें यह गुण पाया जाता है, जैसे कांच का छड़ हो गया, कांच का छड़ हो गया और एबोनाइट का छड़ हो गया, ठीक है, एबोनाइट का छड़, एबोनाइट का छड़ हो गया। तो इसी तरह का और भी है, सल्फर, सल्फर हो गया, ये सब क्या हो गया, उस सबको जब हम लोग दूसरे वस्तु से घसते थे, जैसे कि कांच के छड़ को रेशम से रगड़ के देखते थे, चाहे एबोनाइट के छड़ को हम लोग बिल्ली के खाल से रगड़ के देखते थे, ठीक है, तो बिल्ली के खाल से रगड़ के देखते थे तो क्या होता था कि उसमें आकर्षण करने का गुण आ जाता था। तो आकर्षण करने का गुण कब आ रहा था, जब वह आवेशित हो जा रहा था, charge हो जा रहा था, यानी उसमें या तो पॉजिटिव charge आ जाता था नहीं तो निगेटिव charge आ जाता था, तभी ना वस्तु आवेशित होता था, ठीक है। आवेश का मतलब यही ना हुआ कि जिसमें पदार्थ में गुण है, जिसमें गुण है आकर्षण करने का, आकर्षण करने का गुण है, तो उसमें क्या है, पॉजिटिव charge है कि निगेटिव charge है। निगेटिव charge भी आकर्षित करेगा, तो निगेटिव charge किसकी ओर आकर्षित होगा, पॉजिटिव के ओर आकर्षित होगा, और पॉजिटिव charge क्या है, निगेटिव को अपनी ओर आकर्षित करेगा, आकर्षित करेगा ना आखिर, ठीक है, अपनी ओर आकर्षित करेगा। तो बात समझ में आ गया कि विद्युत क्या है, घर्षण विद्युत क्या है, आवेश क्या है, आवेश कितने प्रकार होते हैं, ये सब आपको क्रैश कोर्स, मतलब ये आपको टारगेट क्या है, मतलब 2023 के जो बोर्ड एग्जाम हो रहा है उस, उसको ध्यान में रख के हम सारे चैप्टर का क्वेश्चन आंसर आपको तरह करवाएंगे। तो आगे चलते हैं। अब बात आता है कि धन आवेश और ऋण आवेश क्या है, ठीक। तो जैसे ही हम लोग देख रहे हैं ये कांच का छड़ है और ये रेशम का रेशम का टप कपड़ा है, ठीक है। तो कांच के छड़ से सारा इलेक्ट्रॉन इसमें चला गया और ये पॉजिटिव charge इसमें रहा, मतलब जिसमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जिसमें से जाएगा, ठीक है, क्या लिख रहा है, यदि किसी वस्तु में से इलेक्ट्रॉन की हानि होती है, यानी इलेक्ट्रॉन जिसमें से चला जाएगा और सिर्फ पॉजिटिव charge ही बचेगा, वो क्या हो जाएगा, जिसमें सिर्फ पॉजिटिव charge ही रहा है वो क्या होता है, धनावेश। और जिसमें मतलब इलेक्ट्रॉन क्या हुआ है, इस कांच के छड़ में से जाकर रेशम में चला गया है, तो यदि किसी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो जाती है तो इसमें इलेक्ट्रॉन का क्या हो गया, वृद्धि हो गया। ये रगड़ने से पहले रेशम जो है रगड़ने से पहले क्या है, उदासीन है, इसमें पॉजिटिव charge भी है और निगेटिव charge भी है, ठीक। और इसी तरह कांच भी क्या है, रगड़ने से पहले क्या है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव भी है इसमें और निगेटिव भी है।
पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है। जब रगड़ रहे हैं तब ना इसका इलेक्ट्रॉन उसमें चला जा रहा है, रेशम में चला जा रहा है। तो इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, यानी जिसमें से इलेक्ट्रॉन हटेगा वो क्या हो जाएगा, धन आवेशित हो जाएगा वो, ठीक है, उसमें सिर्फ धन आवेश आ जाएगा। और जिसमें ऋण आवेश, ऋण आवेश कब होगा, जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाएगी, ठीक है, तो वही क्या होगा, ऋण आवेश हो जाएगा। यहाँ पे नोट में देखिए, नोट में एक चीज़ लिखा हुआ है, इस समान प्रकार के आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। प्रतिकर्षित मतलब होता है एक दूसरे को अलग करते हैं, ठीक है, अलग करते हैं। जैसे कि आप चुंबक देखे होंगे, ठीक है, आप चुंबक देखे हुए हैं, माइनस charge प्लस charge होता है। देखो नॉर्थ पोल साउथ पोल होता है, ठीक है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है। तो एक एक मतलब दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव सुने होंगे ना, मतलब एक तरफ पॉजिटिव charge होता है, एक तरफ निगेटिव charge होता है। तो हम लोग चुंबक को जब पॉजिटिव, इधर भी पॉजिटिव charge है और इधर भी पॉजिटिव charge है, तो जब इसको आपस में ले जाएंगे तो क्या करता है, देखते हैं कि चुंबक भागने लगता है। तो क्या होता है, भागने लगता है, तो प्रतिकर्षित मतलब अलग होने लगता है, प्रतिकर्षित मतलब अलग होने लगता है, ठीक है। तो वही बात है। तो समान प्रकार के उसी तरह दो कांच के छड़ लीजिए, ठीक है, हम लोग क्या लिए, दो कांच का छड़ लिए, दोनों को रेशम से रगड़ दिए, दोनों को रेशम से रगड़ चुके हैं, ठीक है, इसको भी रगड़े हुए हैं और इसको भी रगड़े हुए हैं, कांच को भी। तो जब रेशम से रगड़े हैं तो इस पे दोनों पे क्या है, पॉजिटिव charge आ चुका है ना, कांच, दोनों कांच पे पॉजिटिव charge आया हुआ है, रेशम से रगड़े हुए हैं तो ये सब रगड़ा हुआ है पहले से। तो ये जो कांच का जो छड़ है और इस वाले कांच का, दोनों कांच के छड़ को, दोनों कांच के छड़ को जब आपस में ले आइएगा, अपने आसपास में ले आइएगा, आसपास में ले आइएगा, दोनों पे पॉजिटिव charge रहेगा। क्या करेगा, ये कांच का छड़ है ना, एक दूसरे को अलग करेगा, कहेगा कि नहीं तुम हटो, ठीक है, यहाँ से इसको हटाएगा, ये कहेगा भागो तुम भागो, तो इसको अलग करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। लेकिन अब आते हैं बात को, अब समझाते हैं आपको एक बार। जब हम लोग एबोनाइट का छड़, एबोनाइट का छड़ क्या होता है, एबोनाइट का छड़ एक हार्ड रबर होता है, बहुत मतलब रबर टाइप का होता है, लेकिन बहुत ही हार्ड होता है। जैसे कि आप किसी केबल उबल में, केबल के तार उर में देखे होंगे, केबल के तार में चाहे कोई बिजली वाला तार में देखते हैं कि जो काला टाइप का जो रबर टाइप का जो होता है, एकदम हार्ड रबर, वो क्या होता है, एबोनाइट, उसी को एबोनाइट कहते हैं। चाहे पुलिस उलिस के पास एक डंडा टाइप का देखते हैं, रबर टाइप का डंडा देखते हैं, वो क्या होता है, एबोनाइट का छड़ ही होता है, मतलब एबोनाइट ही होता है। उसे चोट लगेगा तो बहुत दर्द होता है, ठीक है। ये तो एबोनाइट का छड़, एबोनाइट के छड़ को हम लोग बिल्ली के खाल से, बिल्ली के खाल से रगड़े तो क्या हुआ? तो एबोनाइट के छड़ पे निगेटिव charge आ गया, आ जाएगा और बिल्ली के खाल पे पॉजिटिव charge आएगा। ये चीज़ समझना है, इसको हम आगे समझाएंगे आपको। चाहे आप मेरा पिछला वीडियो में देख लीजिएगा, पिछले वीडियो में मैंने इसके बारे में बताया हुआ है, आप देख लीजिएगा पिछले वीडियो देख, टाइम नहीं है। तो एबोनाइट तो देखिए, एक हम लोग एक चार्ट बनाए थे कि बिल्ली का खाल था और नीचे एबोनाइट का छड़ था, ठीक है। तो नीचे वाला जो भी रहेगा वो निगेटिव charge रहेगा, ऊपर वाला जो भी रहेगा पॉजिटिव charge होगा। तो एबोनाइट को जब हम लोग बिल्ली के खाल से रगड़ते थे तो बिल्ली के खाल में पॉजिटिव charge ज़्यादा है और एबोनाइट के छड़ में निगेटिव charge है। तो एबोनाइट के छड़ को और कांच के छड़ को जो आवेशित है, मतलब जिस पे कांच का जो छड़ है पॉजिटिव charge इस पे है और एबोनाइट का जो छड़ है निगेटिव charge का है, क्या एबोनाइट के छड़ पे क्या है, निगेटिव charge का है। उस दोनों को देखते हैं तो दोनों क्या होता है, आकर्षित करने लगता है। कांच का छड़ क्या है, एबोनाइट के छड़ को आपस में आकर्षित कर लेगा। जैसे इस चुंबक को देखिए, इस चुंबक को हम लोग देखते हैं, इधर मान लेते हैं इधर निगेटिव charge है, इधर पॉजिटिव charge है, इधर निगेटिव charge है और इधर पॉजिटिव charge. तो जब इस, इस वाले चुंबक को इस, इस वाले चुंबक पर लाएंगे तो क्या देखते हैं कि आपस में ये चिपक जाता है, मतलब आकर्षित होने लगता है, ठीक है, आकर्षित होने लगता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि समान प्रकार के, यानी पॉजिटिव और पॉजिटिव समान प्रकार का हो गया आवेश, समान प्रकार का आवेश हुआ ना, पॉजिटिव पॉजिटिव समान प्रकार का आवेश हुआ ना। तो जब समान प्रकार का आवेश रहेगा तो एक दूसरे को क्या करेगा, अलग करेगा। और अलग अलग टाइप का जो विजातीय रहेगा, विपरीत प्रकार का रहेगा, यानी एक तरफ पॉजिटिव रहेगा एक तरफ नेगेटिव charge रहेगा, तो क्या होगा, एक दूसरे को आकर्षित कर लेगा, मतलब एक, एक, एक दूसरे से चिपक जाएगा। हो गया, इतना समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं विद्युत आवेश क्या है। तो वही बात है जो हम लोग विद्युत पढ़िए लिए, आवेश पढ़िए लिए, दोनों को मिला दीजिए, वही विद्युत आवेश हो जाएगा। विद्युत आवेश भी क्या है, किसी पदार्थ का गुण है जिसके कारण उसमें विद्युत या चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है। चुंबक, चुंबकीय पदार्थ होता है तभी ना वो चुंबकीय प्रभाव जब उसमें उत्पन्न होता है तभी ना किसी वस्तु को आकर्षित अपनी ओर करता है। अपनी ओर आकर्षित करने का मतलब उसमें क्या है, चुंबकीय गुण है, तभी ना अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। वही कहने का मतलब किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण उसमें विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है विद्युत आवेश कहलाता है। किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण उसमें विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है विद्युत आवेश कहलाता है।
और इस विद्युत आवेश को हम लोग क्यू से प्रदर्शित करते हैं, क्यू से, छोटे वाले क्यू से प्रदर्शित करते हैं। और यह एक अदिश राशि पूछेगा विद्युत आवेश कौन राशि है, तो अदिश राशि है। क्या कहिएगा? अदिश राशि है। अदिश और अदिश पढ़े होइएगा, ठीक है। वेक्टर और स्केलर प्रोडक्ट, मतलब sorry scalar quantity, vector quantity और स्केलर क्वांटिटी। वेक्टर मतलब होता है सदिश और स्केलर मतलब होता है अदिश। अदिश कहने का मतलब होता है कि इसमें परिमाण हो, यानी किसी वस्तु का परिमाण हो लेकिन दिशा का पता नहीं हो। जैसे कि दूरी, दूरी हमको पता है कि हमको पाँच किलोमीटर चलना है, दस किलोमीटर चलना है, कि सीधा चलना है कि उल्टा चलना है, किस तरह से चलना है, हमको दिशा का इसके बारे में पता नहीं है। तो वही बात है, दिशा का जिसमें ज्ञान नहीं होता है वो क्या होता है, अदिश राशि होता है। बस इतना पता रहता है कि हमको इतना किलोमीटर चलना है, मतलब परिमाण पता होता है लेकिन दिशा नहीं मालूम होता, उसे को अदिश राशि कहते हैं। और सदिश में मालूम रहता है कि हमको पाँच किलोमीटर पूर्व की ओर चलना है, पूर्व की ओर चलना है, तो वही क्या होता है, सदिश राशि होता है। यानी दिशा के साथ साथ परिमाण का भी ज्ञान होता है। तो अदिश राशि समझ गए कि जिसमें दिशा का पता न रहे, अदिश मतलब दिशाहीन, अदिश मतलब दिशाहीन, दिशाहीन राशि अदिश राशि कहलाता है। तो क्यू, क्यू मतलब आवेश और एन क्यू मतलब फार्मूला होता है विद्युत आवेश का। आवेश अगर निकालना हो कि किसी वस्तु पे कितना आवेश है, कितना वस्तु charge है, तो उसके लिए क्या फार्मूला यूज करते हैं, Q equal to N E. Q मतलब होता है आवेश और एन का मतलब होता है पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है। इलेक्ट्रॉन मतलब कितना उस वस्तु में कितना इलेक्ट्रॉन है वो, ठीक है। और ई मतलब होता है इलेक्ट्रॉन पर आवेश। अब इलेक्ट्रॉन पर भी तो आवेश है, तो कितना इलेक्ट्रॉन पर आवेश जो होता है हम लोग क्या होता है, one point six into ten to two power nine nineteen coulomb. Electron पर जो आवेश होता है वो क्या होता है, one point six plus ten to minus coulomb. ये प्लस और माइनस दोनों में हो सकता है, क्योंकि अभी बता रहे हैं ना कि एक वस्तु पे पॉजिटिव charge आता है, एक पर निगेटिव charge होता है। इस पे भी तो कुछ इलेक्ट्रॉन है ना, इस पे भी तो आवेश है। ये जो आवेश है वो क्या है, एक दशमलव छः गुने ten to the power minus nineteen coulomb, ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव charge का ये इलेक्ट्रॉन पर आवेश हो गया, ठीक है, वस्तु पे आवेश का। और ये जो इलेक्ट्रॉन का जो charge है, ये जो निगेटिव charge होता है वो निगेटिव में होता है, निगेटिव में माइनस वन पॉइंट सिक्स गुने ten to the power minus उन्नीस। यानी हम लोग कैसे पता करेंगे किस पे धन आवेश है किस पे ऋण आवेश है। अगर आपका पॉजिटिव में आ रहा है आंसर, पॉजिटिव में ये इलेक्ट्रॉन का आवेश दिया हुआ है, तो हम लोग क्या समझेंगे कि one point six into ten to one उन्नीस जो है वो क्या है, पदार्थ में आ, मतलब ये इलेक्ट्रॉन पर आवेश है तो मतलब ये धन आवेशित है, अगर प्लस में रहा तो, और निगेटिव में इलेक्ट्रॉन का आवेश तो बताया तो वो ऋण आवेश हो जाएगा।
हाँ तो एक बात इसमें और ध्यान देना है हम लोग को, ध्यान देना है कि जब हम लोग कांच के छड़ को रेशम में रगड़ते हैं, कांच के छड़ को रेशम से रगड़ते हैं तो इसका जो पॉजिटिव charge होगा और इसका निगेटिव जो charge होगा क्या बराबर होगा या इसमें से इलेक्ट्रॉन गया है तो इसमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। कांच के छड़ से रेशम में गया तो आप सोचिएगा ना कि जब रेशम में इसमें पहले से तो इलेक्ट्रॉन है ही, जब उदासीन होता है तो उसमें प्लस charge नेगेटिव charge दोनों होता है ना, जी नहीं। तो जब हम लोग उसको रगड़ते हैं ना तो अभी भी बताया है कि क्या होता है, इसका प्लस charge इसमें चला आता है और नेगेटिव charge इसमें चला जाता है। इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है ना, आवेश में क्या सिखाए हैं, इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान से वस्तु में क्या होता है, आवेश आकर्षित करने का गुण आ जाता है। तो जब तक इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान नहीं होगा तब तक उसमें आकर्षण का गुण नहीं आएगा। तो इसमें जो प्लस charge आया आपका और इसमें जो निगेटिव charge आया, दोनों का जो वैल्यू होगा दोनों बराबर होगा। यानी इसमें जितना कांच का मतलब पॉजिटिव में अभी दिखा रहे हैं, इस कांच के छड़ में जो इलेक्ट्रॉन है 1.6 गुने टेन टू माइनस नाइनटीन, यानी ये धन आवेश वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो ऋण आवेश के इलेक्ट्रॉन के क्या है, बराबर होगा, यानी ये माइनस में हो जाएगा और ये प्लस में हो जाएगा। प्लस ये चिन्ह दिया हुआ है जानने के लिए कि ये धन आवेश है कि ऋण आवेश है, ये नेगेटिव charge है लेकिन इलेक्ट्रॉन क्या है, बराबर है। 1.6 गुना टेन टू माइनस नाइनटीन इसमें भी है और ये 1.6 इंटू टेन टू नाइनटीन इसमें भी है, ठीक है, मतलब बराबर होगा। जब भी रगड़िएगा आप तो वो क्या होगा, कांच के छड़ में भी बराबर आवेश आएगा और रेशम के छड़ में भी बराबर आवेश आएगा। चलते और इसका एसआई मात्रक, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक कूलम्ब है, ये सब एक नंबर में पूछा जाता है, ये सब याद रख लीजिए, ठीक है। और आवेश का, आवेश निकालने का एक और भी मतलब कूलम्ब जो होता है वो क्या होता है, धारा गुणे आई का मतलब हो गया धारा, अरे एम पी, धारा को हम लोग मतलब आई को हम लोग धारा कहेंगे और टी को समय कहेंगे। तो धारा गुणे समय ही क्या होता है, आवेश होता है। तो आई को हम लोग एम्पियर में मापते हैं, धारा को एम्पियर में मापते हैं और टी को सेकेंड में मापते हैं। तो जब एम्पियर सेकेंड मिलके ही हम लोग का कूलम्ब हो गया, कूलम्ब वैज्ञानिक का नाम पर ही कूलम्ब पड़ा हुआ है, ठीक है। एम्पियर सेकेंड आवेश को अगर दूसरे भाषा में बोला जाए तो एम्पियर सेकेंड भी उसका मात्रक होता है, ठीक है। आवेश का एम्पियर सेकेंड भी मात्रक होता है और कूलम्ब होता है। कूलम्ब इसका एसआई मात्रक हो गया, यानी पूरा विश्व में प्रचलित है। एसआई मतलब क्या होता है, इंटरनेशनल सिस्टम, इंटरनेशनल सिस्टम ये हो गया। चलिए, एक कुलोम, यदि किसी चालक में एक एम्पियर की विद्युत धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित हो तो उस चालक में से गुजरने वाली विद्युत आवेश की मात्रा एक कुलोम होगी। ये एक कुलोम का परिभाषा समझ लीजिए। कहीं लिखा धारा गुना समय लिखे हैं तो एम्पियर सेकेंड, यानी किसी चालक में एक एम्पियर की विद्युत धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित हो तो उस चालक में से गुजरने वाली विद्युत आवेश की मात्रा एक कुलोम होगी। अब विद्युत धारा का बात समझ लीजिए। एक विद्युत आवेश और विद्युत धारा में क्या अंतर है? विद्युत आवेश और विद्युत धारा में क्या अंतर है? ये जो आवेश होता है ना, स्थिर रहता है। स्थिर मतलब एक इसका जो इलेक्ट्रॉन किसी वस्तु में से इलेक्ट्रॉन जाके दूसरे वस्तु में जाके वो बैठ जाता है, मतलब स्थिर अवस्था में रहता है इलेक्ट्रॉन जाके, तो तब कहते हैं कि विद्युत आवेशित है। तो वो स्थिर अवस्था में रहता है, इस मतलब वो चलता नहीं रहता है, वो आराम से बैठा हुआ रहता है। स्थिर अवस्था में जो रहता है इलेक्ट्रॉन, उसको विद्युत आवेश कहते हैं, ठीक है, स्थिर अवस्था में जो रहता है। लेकिन विद्युत धारा में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते रहता है। इसमें से इलेक्ट्रॉन जो जाएगा आपको, वो क्या होगा, घूमते रहेगा, वो रुकेगा नहीं, वो चलते रहेगा, चलते रहेगा, प्रवाहित होते रहेगा। तो विद्युत धारा मतलब उसी को विद्युत धारा कहते हैं, जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते हैं, यानी विद्युत आवेश के प्रवाह को आप इस तरह से कह सकते हैं, विद्युत आवेश के प्रवाह, आवेश के प्रवाह को, विद्युत आवेश को नहीं, सॉरी, आवेश के प्रवाह को, यानी इलेक्ट्रॉन के जो प्रवाह होगा, charge जो है वो चलते रहेगा, गतिमान रहेगा, वो क्या हो जाता है, विद्युत धारा हो जाता है। तो विद्युत आवेश में इलेक्ट्रॉन स्थिर अवस्था में रहता है। विद्युत आवेश में इलेक्ट्रॉन जो है आपका क्या है, स्थिर अवस्था में रहता है। लेकिन विद्युत धारा में जो इलेक्ट्रॉन है वो गतिमान में रहता है, गति में रहता है। नहीं अंतर है विद्युत आवेश और विद्युत धारा। तो यदि किसी चालक में एक एम्पियर की विद्युत धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित हो, इस एक एम्पियर का धारा जो है एक सेकेंड तक प्रवाहित होते रहेगा, तो उस चालक में से गुजरने वाली जो विद्युत आवेश मिलेगा आपको, विद्युत आवेश मिलेगा, वो क्या होगा, एक कुलोम के बराबर होगा। देखिए एक एम्पियर धारा भी होना चाहिए और एक सेकेंड तक उसको प्रवाहित करना है, तब जाके जो आवेश मिलेगा वो क्या होगा, एक कुलोम के बराबर होगा। तो आपसे पूछा जाए कि एक कुलोम, अब आवेश की मात्रा एक कुलोम किसके बराबर होता है, तो आप कह सकते हैं एक एम्पियर सेकेंड के बराबर होता है, एम्पियर सेकेंड के बराबर होता है।
अब आते हैं आवेश का मात्रक सीजीएस पद्धति में। आवेश का मात्रक तो एसआई मात्रक में समझिएगा, ठीक है। आवेश मात्रक, विद्युत आवेश का ऐसा मात्रक क्या है, कुलॉम है। और तो सीजीएस मात्रक में क्या होगा, सीजीएस मतलब होता है कि कोई एक सेंटीमीटर, ग्राम और सेकेंड, सेंटीमीटर और ग्राम सेकेंड, ठीक है। पद्धति में आवेश का मात्रक स्टॉट कुलोम या फ्रैंकलाइन, ठीक है, फ्रैंकलिन जिसको बोलते हैं, फ्रैंकलिन भी बोल सकते हैं आप। और एक कुलोम जो होता है वो तीन गुने दस के पावर नौ स्टॉट कुलोम होता है, नौ स्टेट कुलोम होता है। आपसे पूछा जाएगा ना कि स्टेट कुलोम क्या हुआ, क्या कहिएगा कि एक कुलोम बराबर तीन गुने दस के पावर नौ स्टेट कुलोम, या फ्रैंकलिन भी कह सकते हैं, स्टेट कुलोम को ही फ्रैंकलिन कहा जाता है। अब आता है कि आ, सबसे छोटा मात्रक यानी विद्युत आवेश का सबसे छोटा मात्रक फ्रैंकलिन है, यानी जो सीजीएस पद्धति में पढ़ते हैं हम लोग, फ्रैंकलिन है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने क्या बताया था हम लोग को कि विद्युत धारा में जो आवेश, सॉरी विद्युत धारा करें, जो पदार्थ में जो आवेश आता है या तो वो पॉजिटिव charge में होगा नहीं तो नेगेटिव charge में होगा, इसी दो charge में रहता है, ठीक है। यही के नाम पे ये मात्रक रखा गया है, बेंजामिन फ्रैंकलिन। एक फ्रैड है, मतलब सबसे बड़ा मात्रक जो है विद्युत आवेश का सबसे बड़ा छोटा मात्रक फ्रैंकलिन हो गया, ऑब्जेक्टिव में आता है ये क्वेश्चन। और सबसे बड़ा मात्रक फैराडे हो जाता है, तो एक फैराडे बराबर छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलम होता है, फैराडे बराबर छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलम। अब आते हैं किसी भी, हाँ, किसी वस्तु को आवेशित होने के लिए क्या उत्तरदायी होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। कोई वस्तु कब आवेशित होगा, अभी पीछे बताया है ना कि कोई वस्तु कब आवेशित होता है, जब वस्तु का इलेक्ट्रॉन दूसरे वस्तु में चला जाता है। क्या आपसे क्वेश्चन पूछा जाए किसी वस्तु के आवेशित होने के लिए क्या उत्तरदायी है, तो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन ही ना है। जब तक इलेक्ट्रॉन एक दूसरे में गति मतलब इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान नहीं होगा तब तक कैसे कहिएगा कि वस्तु आवेशित है कि नहीं। अगर कोई वस्तु आवेशित है पहले से ही तो जरूर है कि वो कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ से घिसा हुआ है। जैसे कि चुंबक को देखते हैं आप, चुंबक पहले से घिसा हुआ रहता है, उसमें आवेश मतलब उसमें आकर्षण करने का गुण पहले से रहता है, तभी ना लोहा के पास जाते हैं तो लोहा में चिपक जाता है वो, ठीक है। जब विद्युत चुंबक पढ़ेंगे तो उसमें अच्छा सा बताएंगे आपको। अभी चलिए इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का जानिएगा ना कि कोई वस्तु आवेशित कब होगा, जब इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है तभी होता है। चलिए अब आता है विद्युत आवेश का इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या है, सीधा सा बात, इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या है ये पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
तो इस सिद्धांत के अनुसार जब दो वस्तुएँ आपस में रगड़ी जाती है, बिल्कुल, तो उनमें क्या है, एक वस्तु के परमाणुओं की बाहरी कक्षा से, हाँ मतलब परमाणुओं की बाहरी कक्षा से, जो पदार्थ का जो परमाणु होता है, परमाणु में बाहरी कक्षा में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन घूमते रहता है नहीं, भ्रमणशील मतलब क्या हो गया, परमाणु की बाहरी कक्षा में भ्रमणशील यानी गति अवस्था में जो इलेक्ट्रॉन होता है निकल कर वो क्या होता है, दूसरी वस्तु में चला जाता है, दूसरी वस्तु में चला जाता है, यानी इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन क्या है, दूसरे वस्तु में चला जाता है। इससे पहले वस्तु के परमाणु में इलेक्ट्रॉन की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, तो नेगेटिव charge इसमें चला जाएगा, इसमें से पॉजिटिव charge रहेगा, बच जाएगा। तो एक में इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है और दूसरे में इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो जाती है। तो क्या बताते हैं कि जब जिसमें इलेक्ट्रॉन की कमी होता है वो धन आवेशित हो जाता है, धन आवेशित हो जाता है, और जिसमें निगेटिव charge ज़्यादा हो जाता है, इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो जाती है, वो क्या होता है, ऋण आवेशित हो जाता है। यही क्या है आपका इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। सीधा सा बात है, दूसरे किसी वस्तु से दूसरे वस्तु में इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान ही क्या है, विद्युत आवेश का इलेक्ट्रॉन सिद्धांत है। अतः पहली वस्तु धन आवेशित हो जाती है और दूसरी वस्तु ऋण आवेशित हो जाती है। चलिए अब आइए दसवां नंबर क्वेश्चन है, किसी वस्तु के आवेशित होने का वास्तविक पहचान क्या है? प्रतिकर्षण। किसी वस्तु के आवेशित होने का वास्तविक पहचान, आप डायरेक्ट नहीं कह सकते हैं कि कोई वस्तु आवेशित है कि नहीं, ठीक है। तो हम कैसे पहचानेंगे कि वस्तु आवेशित है कि नहीं, मतलब वास्तविक पहचान। ये नहीं कहिए कि हई आकर्षित कर ले रहा है किसी वस्तु को तो हम लोग कहेंगे कि हई आवेशित ही है। इसका मेन जो मेन जो पहचान है वो क्या है, प्रतिकर्षण। इसके लिए ध्यान से सुनिए, कोई बैलून को, ठीक है, कोई गुब्बारे को अपने सर से रगड़िए, ठीक, सर से रगड़ रहे हैं तो पक्का सा बात है कि बैलून का जो भी आपका क्या बोलते हैं, कुछ भी कोई भी इलेक्ट्रॉन होगा वो आपके बाल में चला जाएगा, चला जाएगा कि नहीं। या हो सकता है कि बाल का जो इलेक्ट्रॉन है आपके बैलून में आ गया हो, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो जब आप किसी अनावेशित मतलब जो पहले से आवेशित नहीं है, मतलब जैसे दीवार पे ले जाइए तो दीवार क्या है, पहले से आवेशित वो नहीं है, वो उदासीन है, उसमें प्रोटॉन और क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों है उसमें जैसे, यानी उसमें धन आवेश भी है और ऋण आवेश भी। तो जब आप बैलून को अपने बाल से रगड़ के दीवार के पास ले जाते हैं तो देखते हैं क्या कि बैलून चिपक जा रहा है। तो बैलून चिपक जा रहा है, इसका मतलब क्या है, उस दीवार में आकर्षण करने का गुण है ना, है ना।
आकर्षण करने का गुण है, ये बात हो गया। और प्रतिकर्षण का बात समझिए कि प्रतिकर्षण क्या होता है। जब दो वस्तु को सजातीय सजातीय क्या बोलते हैं, सजातीय आवेश में मतलब एक तरह का जो आवेश रहता है उसमें क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है, मतलब अलग अलग हो जाता है। ऐसा ही इसको समझिए, बात समझाता है। एक कांच का छड़ लिए हम लोग, ठीक है, एक कांच का छड़ लिए जो पहले से अनावेशित है, मतलब उसको हम किसी से चीज़ से रगड़े नहीं हुए हैं, ये अनावेशित अनावेशित है, अब इसमें कोई charge में अभी उपलब्ध नहीं है, ये उदासीन है, इसमें प्लस माइनस दोनों पहले से ही है। और एक बात है, आ, क्या बोलते हैं, एक कांच का छड़ जो लिए हैं वो आवेशित है, यानी इसमें प्लस charge है, और एक का अति एबोनाइट का छड़ लिए जो नेगेटिव charge का है, इस इस वाले को, ये जो पॉजिटिव charge वाले को नेगेटिव charge की तरफ ले जाएगा, तो क्या देख रहे हैं हम लोग, ये दोनों आकर्षित हो रहा है, हो रहा है कि नहीं। अब चलिए, अब हम लोग इस वाले कांच के छड़ को इस वाले कांच के छड़ तक ले जाएंगे, ठीक है, कांच के छड़ को ले जाएंगे तो क्या होगा, ये तो आकर्षित है ही नहीं, आवेशित नहीं है। तो क्या होता है कि आप देखिएगा, आप मतलब इसको कांच के छड़ को लटका दीजिएगा इधर से, और इस कांच के छड़ को ले जाइएगा आवेशित वाले कांच के छड़ को, तो देखिएगा कि कांच का छड़ है ना दूर भागेगा, लेकिन इसमें क्या होगा, इस वाले में इलेक्ट्रॉन वाले में क्या होगा, इसको अपने तरफ खींच लेगा, मतलब आकर्षित होगा। ये इस वाले कांच के छड़ को, यानी जो धन आवेशित जो कांच वाला छड़ है वो उदासीन वाले कांच के छड़ के पास ले जा रहे हैं, तो कांच का छड़ क्या होगा, प्रतिकर्षित होगा, ठीक है, प्रतिकर्षित होगा। और ये वाला क्या है, आवेशित हो रहा है, मतलब ये आकर्षित कर लेगा। तो देख रहे हैं कि आकर्षण वाला गुण तो सब में आ रहा है, आकर्षण वाला गुण, सॉरी, आकर, आकर्षण का गुण यहाँ पे हम लोग गड़बड़ कर दिए हैं। ये जो पॉजिटिव charge है तो देखते हैं कि ये वाला कांच का, हाँ ठीक है, सही है। तो आकर्षण का गुण डायरेक्ट नहीं कर सकते कि आकर्षण के गुण से ही हमको पता चलेगा कि वस्तु आवेशित है कि नहीं, प्रतिकर्षण के गुण ही बढ़िया है, प्रतिकर्षण का गुण ही पता चल जाता, पता चल जाता है कि वस्तु आवेशित है कि नहीं। चलिए अब आइए आवेश के संरक्षण का नियम। सीधा सा बात है, आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट किया जा सकता है, न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जाता है। जैसे कि ऊर्जा पढ़े हुएगा, एनर्जी पढ़े हुए, ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है और न ही उत्पन्न किया जा सकता है। उसी तरह आवेश भी है, वो भी क्या होता है, एक दूसरे में स्थानांतरण होता है। क्या होता है, इसका पॉजिटिव charge इसमें चला जाएगा, अब इसका इलेक्ट्रॉन नेगेटिव charge इसमें चला जाएगा और इसका पॉजिटिव charge इसमें चला आता है। दोनों क्या होता है, बराबर मात्रा में रहता है, रहता है ना, अभी पीछे पढ़े हैं ना कि दोनों में क्या होता है, बराबर मात्रा में ही इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन आता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन हाँ मतलब पॉजिटिव charge और नेगेटिव charge दोनों बराबर मात्रा में ही होता है, यानी उसका नष्ट नहीं होता है, तो नष्ट नहीं होगा। इसको हम लोग निम्नलिखित उदाहरण से समझ सकते हैं, आयनीकरण से और एक और है। तो पहले समझिए, आवेश न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जाता है, केवल इसका स्थानांतरण किया जाता है। मतलब ये एक दूसरे से सिर्फ स्थानांतरण होगा ना, आप उत्पन्न भी नहीं करिएगा, पहले से ही उसमें क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव charge है, ये है, या तो उस या तो पॉजिटिव charge में बदल जाएगा, नहीं तो नेगेटिव charge में बदलेगा। चलिए, आयनीकरण क्रिया क्या होता है? एक नमक नमक है, ठीक है, नमक का घोल, नमक को जल में घोला जाता है, NaCl को जल में घोला जाता है, तो हम लोग देखते हैं कि सोडियम और क्लोरीन जो है अलग-अलग हो जा रहा है, विभक्त हो जा रहा है। सोडियम और क्लोराइड क्या है, आयनों में विभक्त हो जा रहे हैं, यानी एक पे प्लस charge आ जा रहा है और एक पे निगेटिव charge आ रहा है। अब पहले तो परमाणु जानते हैं कि विद्युत उदासीन होता है, क्योंकि परमाणु क्या है, विद्युत उदासीन होता है, वो सबको पता है कि उसमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों होता है। ये नहीं कहिएगा कि हाँ वो अलग से खाली प्रोटॉन है प्लस में या माइनस में। तो आयनीकरण के पश्चात, लेकिन जब वो घोला जा रहा है जल में तो क्या हो जा रहा है, विभक्त हो जा रहा है, एक सोडियम हो जा रहा है और एक क्लोरीन हो जा रहा है। तो क्लोरीन में निगेटिव charge आ रहा है और यहाँ पे सोडियम में प्लस charge आ रहा है। आयनों का क्लोज कुल आवेश, एक प्लस इलेक्ट्रॉन है इसमें, इसमें क्या है, प्लस आवेश है और ये निगेटिव है, यानी निगेटिव आवेश है। दोनों को जब आपस में जोड़िएगा तो क्या होगा, शून्य नहीं हो जाएगा, उदासीन नहीं हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो इसका मतलब ये क्या हो रहा है, ये पहले से ये उदासीन है, NaCl क्या है, उदासीन है पहले से। जब हम लोग जल में इसको घोल रहे हैं तो इसमें भी क्या हो रहा है, एक प्लस में आ जा रहा है, एक माइनस में आ रहा है, दोनों को जोड़ेंगे तो जीरो आ जाएगा, मतलब ये भी क्या होगा, उदासीन ही होगा। इसका मतलब ये हुआ कि ना तो इलेक्ट्रॉन का हानि हो रहा है, ना ही मतलब क्या बोल रहे हैं, क्या पढ़े यहाँ पर, आवेश का जो, आवेश का जो संरक्षण हो रहा है, मतलब आवेश का नष्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। आवेश क्या है, इलेक्ट्रॉन क्या है, नष्ट नहीं हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का या तो आदान हो रहा है ना तो प्रदान हो रहा है, आदान प्रदान हो रहा है। तो यह क्रिया क्या है, आवेश संरक्षण नियम का पुष्टि करता है। अब आता है नाभिकीय विखंडन। ये यूरेनियम को जब हम लोग न्यूट्रॉन के न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन से बमबारी कराएंगे तो क्या होता है, एक बेरियम में आ जाता है, क्रोमियम में आ जाता है। बेरियम का परमाणु संख्या छप्पन है और क्रोमियम का छत्तीस है, छत्तीस, ठीक है, छप्पन और छत्तीस, छप्पन अच्छा इकसठ, ठीक है, हाँ ठीक है, छप्पन चौबासठ नहीं तीस, सॉरी।
नहीं, छत्तीस ही है, सॉरी हाँ छत्तीस ही है, छप्पन और छत्तीस, ठीक है। तो विखंडन से पूर्व क्रिया में भाग लेने वाला अवयवों की संख्या कितना है? बिरानवे। यहाँ पे जो 92 क्या है? परमाणु की संख्या है। परमाणु की संख्या मतलब इलेक्ट्रॉन, देखिए परमाणु की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या मतलब ये जब पढ़े होइएगा, जैसे कि हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम ये सब पढ़ते हैं ना, तो उसमें पता रहता है ना आपको कि हाइड्रोजन का परमाणु संख्या एक है, हीलियम का एक है, परमाणु संख्या हीलियम का टू है, इस तरह से पढ़े हुए हैं। तो परमाणु की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या को हम लोग बराबर मान के चलते हैं। इसमें 92 विखंडन से पूर्व, यानी जब हम बमबारी नहीं कराए थे तो 92 हो गया, और विखंडन के पश्चात क्या हो गया? 92 हो गया। इसमें भी छप्पन और छत्तीस, और यहाँ पे दस जीरो है, ये थ्री इंटू जीरो करेगा तो जीरो ही होगा, इंटू जीरो करेगा तो जीरो ना होगा। चलिए आइए, तो, तो दोनों बराबर आ गया। इससे भी पता क्या चल रहा है कि आवेश का नष्ट नहीं हो रहा है, आवेश क्या है? संरक्षित है, पहले से सुरक्षित है। तो क्या बोलते हैं? आवेश के संरक्षण का नियम कहते हैं। अब आइए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, विद्युत आवेश का मूल गुण क्या है? बहुत ही अच्छा गया हुआ है क्वेश्चन सब। विद्युत आवेश की योजता, ठीक है, किसी भी निकाय का कुल विद्युत आवेश उसके विभिन्न अवयवों अवयवी कणों पर उपस्थित वैद्युत आवेशों के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। बीजगणितीय योग जो होता है चिन्ह सहित, बीजगणितीय योग मतलब क्या हो गया? प्लस में है तो प्लस और माइनस में है तो प्लस माइनस charge, मतलब इसमें जैसे कि मान लीजिए कि प्लस एक्स और माइनस एक्स, इस दोनों को प्लस करेंगे हम लोग तो क्या होगा? प्लस माइनस क्या हो जाता है? माइनस हो जाता है, एक्स माइनस एक्स यानी जीरो हो जाता है। ये माइनस वाला इसमें क्या होगा? ऐड होगा। वही बात बोल रहा है कि निकाय में इन कणों पर वैद्युत आवेश क्रमशः योजता मतलब होता है योग, ठीक है, मतलब कि उसको सबको जोड़ देना है कि जितना भी आपको आवेश आए उस सबको जोड़ देना है। मतलब कोई इन कण से वैद्युत निकाय मतलब कोई वैद्युत बना हुआ कोई चीज़ है, ठीक है, विद्युत मतलब कोई ऐसा पदार्थ है जो विद्युत मतलब जिसमें विद्युत है, मतलब जो जिसमें आकर्षित करने का गुण है, तो वो एन कण से बना हुआ है और उन कणों पर वैद्युत आवेश, वैद्युत आवेश जो है हो सकता है कि पॉजिटिव charge भी हो और नेगेटिव charge भी हो, यानी plus one minus two minus three plus four minus five. तो हम लोग को उसका कुल आवेश निकालना रहेगा, तो हम लोग क्या करेंगे? सभी आवेश को ऐड कर देंगे चिन्ह सहित, यानी माइनस वाला भी रहेगा तो माइनस वाला भी लेंगे, plus one plus two minus three plus four minus five, इस तरह से करेंगे तो हम लोग के पास जो माइनस वन आएगा वो कुल आवेश हो जाएगा इसका, इन कणों से बना हुआ वैद्युत निकाय का।
विद्युत आवेश का क्वांटीकरण करना है तो प्रत्येक आवेशित वस्तु पर उपस्थित आवेश सदैव आवेश की एक न्यूनतम मात्रा का पूर्ण गुणक होता है। क्यू इक्वल टू एन बतावे किए हैं। विद्युत आवेश का जो क्वांटीकरण होता है ना, मतलब क्वांटाइजेशन जो होता है, उपस्थित आवेश सदैव आवेश की एक न्यूनतम मात्रा का पूर्ण गुणक होता है। जैसे कि यहाँ पे न्यूट्रो जो परमाणु की क्या बताया, इलेक्ट्रॉन की संख्या बताए थे ना, एन क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की संख्या होता है, और ई क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है। तो एन प्लस माइनस वन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है इलेक्ट्रॉन, ठीक है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है। इलेक्ट्रॉन तो हमेशा माइनस में होता है, लेकिन जो परमाणु जो बना हुआ है, परमाणु में पॉजिटिव charge भी होता है ना, प्रोटॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों होता है परमाणु में। कह सकते हैं कि एन जो है परमाणुओं में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी वो, ठीक है, पदार्थों में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी वो। तो अतः किसी आवेशित वस्तु या कण पर उपस्थित आवेश ज्ञात करें तो वह सदैव पूर्णांक होगा। यानी जब भी कोई भी इलेक्ट्रॉन हम लोग देखेंगे, या तो प्लस वन, प्लस टू या माइनस थ्री, माइनस फोर, इस तरह से इलेक्ट्रॉन होगा, ना कि वन पॉइंट फाइव या वन बाई फाइव, इस तरह बट्टा में कभी भी नहीं आएगा। बट्टा में दशमलव में कभी भी नहीं आएगा, जब भी होगा पूर्णांक में होगा, पूर्ण अंक होगा उसका, ठीक है, न, न तो दशमलव में होगा और ना ही बट्टा में होगा, ठीक है। चलिए वही बताया हुआ है, जैसा कि इलेक्ट्रॉन जब भी होगा प्लस में होगा ना तो माइनस में होगा, पूर्णांक में होगा। अब आता है आवेश का संरक्षण, तो पढ़िए लिए हैं कि आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट किया जा सकता है, बल्कि एक वस्तु से दूसरी वस्तु में स्थानांतरित किया जा सकता है। कोई वस्तु है जो विद्युत आवेशित है पहले से, उसका कुल आवेश क्या होता है, नियत रहता है, कांस्टेंट रहता है पहले से ही। कोई वस्तु जो विद्युत आवेशित है, आइसोलेटेड सिस्टम मतलब कि कोई वस्तु है, ठीक है, निकाय मतलब कोई वस्तु जो पहले से आइसोलेटेड है, मतलब जो आवेशित है पहले से, ठीक है, तो उसमें जो आवेश आएगा ना आपको वो नियत रहेगा, कांस्टेंट रहेगा पहले से, उसमें घटेगा बढ़ेगा नहीं, ठीक है, नियत रहता है मतलब आवेशित रहता है पहले से ही, कांस्टेंट रहता है। वैद्युत आवेश के क्वांटीकरण का मूल कारण क्या है, क्वांटाइजेशन का क्या मूल कारण है, वैद्युत आवेश में मूल कारण क्या है क्वांटीकरण का? क्वांटाइजेशन अभी थोड़ा देर पहले पढ़वे किया, देख लीजिएगा, ये वाला नहीं पता है। विद्युत आवेश का क्वांटीकरण क्या होता है कि जो भी होगा इसका इलेक्ट्रॉन का संख्या वो हमेशा पूर्णांक में ही, मतलब आवेश का जो संख्या होगा वो हमेशा क्या होगा, पूर्णांक में ही होगा।
या तो पॉजिटिव होगा नहीं तो नेगेटिव होगा, प्लस में होगा नहीं तो माइनस में होगा। इसका मूल कारण यह है कि एक वस्तु दूसरी वस्तु में इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण केवल पूर्णांक संख्या में ही हो सकता है। यानी इलेक्ट्रॉन का जो स्थानांतरण होगा वो हमेशा पूर्णांक संख्या में ही होगा। या तो हम एक इलेक्ट्रॉन देंगे, ना तो तीन इलेक्ट्रॉन देंगे, ना तो चार इलेक्ट्रॉन देंगे, या तो माइनस पाँच इलेक्ट्रॉन माइनस हो जाएगा, नहीं तो इलेक्ट्रॉन माइनस हो जाएगा। इस तरह से पूर्णांक में ही हमेशा होगा। अब चौदह नंबर क्वेश्चन है, विद्युत आवेश का न्यूनतम संभव मान क्या है? तो इलेक्ट्रॉन का वैल्यू बता ही दिए हैं, plus one point six into ten to the minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, उन्नीस, ठीक है, उन्नीस है, उन्नीस कुलोम। तो ये प्लस में भी हो सकता है और माइनस में भी हो सकता है। पीछे बताया है कि कैसे, तो बता दिए थे ना कि जिस पे पॉजिटिव charge होगा उस पर one point six into ten to the power minus उन्नीस कुलोम होगा, और जिस पर निगेटिव charge होगा उस पर minus one point six into ten to the power minus उन्नीस कुलोम होगा। ठीक है, कुलोम को सी से डिनोट करते हैं। हाँ, एक क्वेश्चन है आपका, यह पूछा जाता है ये वाला क्वेश्चन। जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो छड़ पर 1.6 point six into ten to minus nine nineteen coulomb आवेश आ जाता है, रेशम पर कितना आवेश उत्पन्न होगा? तो minus one point six into ten to minus उन्नीस कुलोम होगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही क्वेश्चन है आपका। डे वन का टारगेट ये है कि आप इतना क्वेश्चन को याद कर लीजिए डे वन में। इसी तरह मैं आप लोग को आगे भी लेते आऊँगा। ठीक, तो डे वन के लिए इतना ही।